जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हम लोग कल थर्नडाइक के सिद्धांत को पढ़ लिए थे, आज पढ़ना है हमको पावलाव के सिद्धांत को, ठीक ना। तो पावलाव के सिद्धांत को पढ़ते हैं। देखिए, पावलाव के शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, इनके सिद्धांत का नाम क्या है? शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत। देखिए, इसी सिद्धांत के ये नाम है शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, सिद्धांत, अनुकूलित प्रत्यावर्तन सिद्धांत, संबंध प्रत्यावर्तन सिद्धांत, संबंध प्रतिक्रिया, अनुकूलित अनुक्रिया, अनुक्रियात्मक अनुबंधन, classical theory, conditioned reflex theory. देखिए नाम, नाम क्या है? शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, उसी का पूरा नाम है, ठीक ना। एक आदमी का जैसे कई नाम होते हैं तो उसी तरह अनुबंध तो वही है, शास्त्रीय अनुबंध वही है, उसका जो नाम है अलग अलग है ना। शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत तो वही है, इसी का नाम है अनुकूलित प्रत्यावर्तन सिद्धांत, इसी का नाम है संबंध प्रत्यावर्तन, इसी का नाम है संबंध प्रतिक्रिया। ऐसे ही अनुकूलित अनुक्रिया, अनुक्रियात्मक अनुबंधन, classical theory, conditioned reflex theory, एक ही का नाम है, ठीक ना। तो पावलाव ने जो दिया है, देखिए प्रतिपादन किसने किया है? इवान पेट्रोविच पावलाव, इनका पूरा नाम है इवान पेट्रोविच पावलाव। कहाँ के रहने वाले हैं? रूस के रहने वाले हैं, वैज्ञानिक हैं। एक कौन वैज्ञानिक है? ये जीव वैज्ञानिक हैं। यह जीव वैज्ञानिक थे जो पावलाव थे। ये नेचुरल में वैज्ञानिक, बाल मनोवैज्ञानिक के, बाल मनोविज्ञान के वैज्ञानिक नहीं थे, ये जीव के वैज्ञानिक थे। और जीव में क्या? जीवों की पाचन दैहिकी, जीवों की पाचन दैहिकी पर ये रिसर्च करते थे, और कुत्ते के ऊपर, कुत्ते के ऊपर। और इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला, इसी पर मिला। जीवों की पाचन दैहिकी की जो खोज इन्होंने की, उसी के ऊपर इनको नोबेल पुरस्कार मिला 1904 ईस्वी में। क्वेश्चन यहां से उठा सकता है कि बा, देखिए बाल मनोविज्ञान में चाहे अधिगम में किसको नोबेल पुरस्कार मिला, तो आप लोग एक कंफ्यूज में मत रहिएगा कि पावलाव को मिला, पावलाव को नहीं मिला था। अधिगम के लिए पहला जो पुरस्कार जो मिला था वो बी एफ स्किनर को मिला था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। इनको जीवों, जीव विज्ञान, ये पहले जीव वैज्ञानिक थे, तो इनको जीव वैज्ञानिक के रूप में नोबेल पुरस्कार मिला उन्नीस सौ चार में, में उन्नीस सौ चार में। और जीवों की पाचन दैहिकी पर इन्होंने रिसर्च किया। बात समझ गए ना।
जीवों की पाचन दैहिकी पर इनको नोबेल पुरस्कार 1904 ईस्वी में मिला। तो क्वेश्चन जब पूछेगा तो आप कंफ्यूज में मत आइएगा, पूछ देगा कि जीव इसमें अधिगम में, अधिगम का है ना, अधिगम का सिद्धांत ही तो पढ़ रहे हैं। इन वैज्ञानिक से थॉर्नडाइक का सिद्धांत पढ़िए, पढ़ लिए हम लोग, फिर अब पढ़ रहे हैं पावलाव का सिद्धांत पढ़ रहे हैं। तो पावलाव के सिद्धांत में, पावलाव के सिद्धांत में जो जीवों की पाचन दैहिकी, पावलाव के सिद्धांत में अधिगम आ गया ना, तो अधिगम का पहला नोबेल पुरस्कार बी एफ स्किनर को मिला उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। आप बात को बढ़िया समझिए, बी एफ स्किनर को, पावलाव को नहीं मिला था। यहां से आप कंफ्यूजन मत जाइएगा। और इवान पेट्रोविच पावलाव जीव वैज्ञानिक थे, जीवों की पाचन दैहिकी पर रिसर्च किए, इनको इसी के ऊपर नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ चार ईस्वी में मिला। प्रा-, देखिए इनका प्राचीन जो अनुबंध का अनुबंधन है पावलाव ने दिया है, अनुबंधन जो है पावलाव ने दिया है। प्राचीन अन-, अनुबंधन हो या अनुबंधन का जनक और पिता, सबसे पहले अन-, इसी ने, मतलब पावलाव ने ही, अ, प्रतिपादन किया था। समझ गए ना आप? अनुबंधन का प्रतिपादन चाहे जनक पिता, अनुबंधन का पिता पावलाव, पावलाव ने ही किया था। अब देखिए ये पहले जीव वैज्ञानिक थे, जीव वैज्ञानिक से मनोवैज्ञानिक, मनोविज्ञान कैसे इनके अंदर चढ़ा और शैक्षिक में अधिगम में वैज्ञानिक बन गए, बाल मनोविज्ञान में ये वैज्ञानिक बन गए, शिक्षा में कैसे चले आए। देखिए इस पहले तो आप लोग ना, पहले आप लोग जितना हम लिखे हैं उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि आप लोग बाद में इसको कर लीजिएगा। देखिए ये जीव विज्ञान से फिर कैसे ये शैक्षिक वैज्ञानिक बने इसके बारे में बता रहे हैं। इसके पहले आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए। तो अब मैं इसको मिटा देता हूं। देखिए ये पहले जीव वैज्ञानिक थे पावलाव जी, और पावलाव कैसे बन गए शैक्षिक वैज्ञानिक, इसके पीछे कारण था। जब वैज्ञानिक थे तो इनके घर एक पालतू कुत्ता था और यह कुत्ते पर पाचन दैहिकी का रिसर्च कर ही रहे थे, जीव वैज्ञानिक थे, समझ गए आप ना। तो इनके घर एक कुत्ता था, पालतू कुत्ता था, इनके घर पालतू कुत्ता था। तो अब जाहिर सी बात है जो भोजन होगा, कुत्ता तो भोजन करेगा ही, और भोजन कौन कराता था? इनका नौकर कराता था।
तो इन्होंने देखा कि जो कुत्ता है अभी नौकर आ ही रहा है, रास्ते में ही है, अभी न नौकर दिखाई दिया न खाना दिखाई दिया, उसके पहले ही कुत्ता खड़ा होकर लार गिराने लग रहा है, लार गिराने लगा। तो अब ये भाई अब जीव वैज्ञानिक थे, उसी पर रिसर्च कर रहे थे, इनके दिमाग में बात तुरंत गई कि क्यों ऐसा हो रहा है, समझ गए आप ना। तो इन्होंने क्या किया कि कुत्ते की लार ग्रंथि को काट दिया। जीव वैज्ञानिक थे, ऑपरेशन करना जानते थे, तो कुत्ते की लार ग्रंथि को काट कर एक बिकासेल लगा दिया उसमें, मतलब पाइप टाइप का कि कब लार आएगा हमको मालूम चलता रहेगा, समझ गए आप। तो इन्होंने क्या किया कि सबसे पहले कुत्ते को, अब देखिए, अब इन्होंने क्या किया कि कुत्ते को स्वाभाविक उद्दीपक, जब इसका काट दिए, लार ग्रंथि काट कर रिवासेल लगा दिया, तो इन्होंने कुत्ते को स्वाभाविक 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 उद्दीपक स्वाभाविक उद्दीपक दिया। तब कुत्ता क्या किया, स्वाभाविक अनुक्रिया किया, स्वाभाविक स्वाभाविक अनुक्रिया किया। स्वाभाविक उद्दीपक का मतलब, उद्दीपक का मतलब हम बताए हैं कि प्राणी जिससे प्रेरित हो जाए, उद्दीपक को देखकर प्राणी के अंदर भूख जग जाए, वही उद्दीपक है। उद्दीपक के वजह से प्राणी अधिगम करने लगे, समझ गए, मैं बताया हूं आपको। तो स्वाभाविक उद्दीपक इन्होंने कुत्ते के सामने ले गए थॉर्नडाइक, अरे सॉरी पावलाव जी, और वो स्वाभाविक अनुक्रिया करने लगा, स्वाभाविक अनुक्रिया करने लगा। इसका मतलब स्वाभाविक उद्दीपक का मतलब कि इन्होंने भोजन, भाई कुत्ते का स्वाभाविक उद्दीपक क्या है, भोजन ही तो है। देखिए आप शब्द को ध्यान रखिएगा, स्वाभाविक उद्दीपक, स्वाभाविक अनुक्रिया। स्वाभाविक अनुक्रिया का मतलब है कि जब भोजन कुत्ता देखेगा तो उसके अंदर लार चूने लगेगा, लार आने लगेगा, तो लार का आना, लार का आना, लार का आना क्या हो गया, स्वाभाविक अनुक्रिया हो गया, स्वाभाविक अनुक्रिया हो गया।
अब देखिए, <coughs> अब इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने देखा कि जब मैं इसको स्वाभाविक अनुक्रिया करा रहा हूं तो नहीं, स्वाभाविक उद्दीपक दे रहा हूं तो यह स्वाभाविक अनुक्रिया कर रहा है। तो इन्होंने क्या किया कि अस्वाभाविक उद्दीपक दिया। फिर इन्होंने क्या किया कि अस्वाभाविक, अस्वाभाविक उद्दीपक दिया, अस्वाभाविक उद्दीपक दिया तो कुत्ते ने कोई अनुक्रिया नहीं किया, कुत्ते ने कोई अनुक्रिया नहीं किया, कोई अनुक्रिया नहीं किया, कोई अनुक्रिया नहीं। अस्वाभाविक उद्दीपक का मतलब घंटी, इन्होंने क्या दिया, घंटी सामने रखा। <coughs> अस्वाभाविक उद्दीपक में सामने घंटी रखा तो कोई अनुक्रिया नहीं किया। जब इसने कोई अनुक्रिया नहीं किया तो इन्होंने फिर क्या किया, इन्होंने स्वाभाविक उद्दीपक और अस्वाभाविक उद्दीपक। स्वाभाविक उद्दीपक का मतलब नेचुरल, प्राकृतिक, मतलब वो प्रकृति प्रदत्त, जैसे भोजन है तो स्वाभाविक तो है, हम लोग के स्वभाव के अनुसार तो है, भोजन मिलेगा तो छोड़ेंगे, खाएंगे ना, किसी को भी भूख लगेगी तो खाएगा, स्वाभाविक अनुक्रिया करेगा ही। तो वही चीज, अब घंटी देखकर कौन करेगा, कोई नहीं करेगा। तो इन्होंने क्या किया कि स्वाभाविक अनुक्रिया में भो एक स्वाभाविक उद्दीपक दिया, एक अस्वाभाविक उद्दीपक, मतलब भोजन और घंटी, <coughs> भोजन और घंटी दोनों इन्होंने दिया, तो ये क्या किया, अनुक्रिया किया, अनुक्रिया किया, दोनों साथ में ले गए, भोजन और घंटी को, भोजन और घंटी को साथ ही में ले गए। लेकिन इसमें क्या किया कि पहले अस्वाभाविक अनुक्रिया, अस्वाभाविक अनुक्रिया का मतलब पहले घंटी, इसके बाद भोजन, ठीक है ना। तो वो अनुक्रिया किया, वो अनुक्रिया क्यों किया, अनुक्रिया किया इस भोजन के लिए, घंटी के लिए थोड़े अनुक्रिया किया, घंटी के लिए अनुक्रिया किया नहीं किया, भोजन के लिए नहीं किया। घंटी और भोजन, पहले घंटी पेश किए, इसके बाद भोजन उसके सामने ले गए।
लो उसका जो लार गिरा, उसका जो लार गिरा वो भोजन को देख कर गिरा ना, घंटी को देखकर नहीं गिरा। लेकिन इन्होंने क्या किया कि अब कई दिनों तक घंटी और भोजन को, घंटी पहले घंटी, इसके बाद भोजन, कई दिन लगातार कई दिनों तक जब लेकर उसके पास जाने लगे। तो एक दिन क्या किए कि इन्होंने सिर्फ घंटी ले गया, पावलाव ने घंटी ले गए, पावलाव जी घंटी लेकर गए। जब घंटी लेकर गए तब वह क्या किया, उसका लार आ गया, लार का आना, और लार का आना क्या हो गया, ये अनुक्रिया नहीं हुआ, यह हो गया अनुबंधन। क्या हो गया, अनुबंधित अनुक्रिया, अनुबंधित, अनुबंधित अनुक्रिया किया। देखिए जब यहां पर भोजन लेकर गए तो यहां पर स्वाभाविक अनुक्रिया किया, लेकिन फिर स्वाभाविक और जब अस्वाभाविक जब घंटी सिर्फ ले गए तो कोई अनुक्रिया नहीं किया। इसके बाद घंटी और भोजन दोनों साथ लेकर जाने लगे तो अनुक्रिया करने लगा। किसके लिए अनुक्रिया करने लगा? वो भोजन के लिए करने लगा। लेकिन अब फिर सिर्फ एक दिन घंटी ले गए और भोजन नहीं ले गए, फिर भी कुत्ता ने क्या किया, अनुबंधित अनुक्रिया किया। इसका मतलब कि जो घंटी से कुत्ते का जो था ना, स्वाभाविक अनुक्रिया से यह अनुबंध अनुबंधन कर लिया। इसका मतलब कि जब घंटी बजेगी तो भोजन हमारे पास आएगा, वो तो यही जान गया, ज्यों घंटी बजी त्यों भोजन मेरे पास आएगा। तो इसीलिए वो क्या हो गया, अनुबंधित अनुक्रिया, न कि स्वाभाविक अनुक्रिया। उसका भोजन लार के साथ क्या हो गया, स्वाभाविक अनुक्रिया के साथ अनुबंधन हो गया, उसी को बोलते हैं अनुबंधित अनुक्रिया। अनुबंधन जो है, अनुबंधन घंटी से इसका स्वाभाविक अनुक्रिया से जब अनुबंधन हो गया तो अब यह क्या हो गया, संकेत। अब समझ गया, अब इसको क्या बोलते हैं, संकेत। अब इसको संकेत समझ में आ गया कि यह जो है संकेत, और संकेत से भाई संकेत जो है तो समझ में आ गया ना, जो हम पढ़ाए थे रॉबर्ट गैने के अनुसार जो सोपान नहीं पढ़ाए थे, शिक्षा के सोपान आठ प्रकार जो थे, तो उसी आठ प्रकार में जो सबसे नीचे वाला था, निम्न स्तर पावलाव के अनुसार था, संकेत के माध्यम से, संकेत के माध्यम से ये अनुक्रिया करवाने लगे, उसी को बोलते हैं शास्त्रीय अनुक्रिया का सिद्धांत। समझ गए आप? तो अब यह क्या हो गया, संकेत हो गया। लेकिन इन्होंने अनुबंधन की कुछ दशाएं बताई हैं, वो दशाएं मैं आपको बता रहा हूं, जिसे स्वाभाविक उद्दीपक और अस्वाभाविक उद्दीपक में जब दोनों को जब क्रम जो होना चाहिए देने के लिए, स्वाभाविक उद्दीपक और अस्वाभाविक उद्दीपक को देने का जो क्रम होना चाहिए उसमें समय अंतराल का ध्यान रखना पड़ता है। समय अंतराल का ध्यान क्या, ठीक है, मैं इसको मिटा देता हूं इसको। समय अंतराल का ख्याल यह रखना चाहिए कि जो समय अंतराल होना चाहिए ना, स्वाभाविक और स्वाभाविक उद्दीपक और अस्वाभाविक उद्दीपक, स्वाभाविक उद्दीपक का जो समय अंतराल होना चाहिए, समयांतराल वो पांच सेकेंड, ये बताए हैं जो उचित टाइम बताए हैं, ये पांच सेकेंड बताए हैं, समय अंतराल पांच सेकेंड। ये दशाएं हैं अनुबंधन के लिए, दशाएं हैं, पांच सेकेंड होना चाहिए। और इसमें क्या होना चाहिए कि जो स्वाभाविक, जो स्वाभाविक उद्दीपक है, जो स्वाभाविक उद्दीपक है वो अस्वाभाविक उद्दीपक से स्ट्रांग होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए, तभी वो अनुक्रिया करेगा। समझ गए? जो कुत्ता था, कुत्ते का स्ट्रांग पॉइंट क्या था, उसका स्वाभाविक अनुक्रिया का मतलब उसको भोजन, भोजन क्या था, स्ट्रांग पॉइंट था, मजबूत पक्ष था, इसीलिए वो <coughs> अनुक्रिया कर रहा था। जो घंटी थी वो घंटी अस्वाभाविक थी, वो स्ट्रांग पॉइंट नहीं था, उसको मात्र संकेत समझ जाता था कि जब घंटी बजी संकेत हो गया भोजन आने के लिए। वो पावलाव जी ने ऐसे क्यों किया? ऐसे किया कि जब नौकर भोजन लेकर आता था कुत्ते के लिए, तो कुत्ता न उनको देखता था, न नौकर को देखता था, न भोजन देखता था, उसके पहले ही लात टपकाने लगता था। तो उसका मतलब कि वो जो नौकर जब आता था ना भोजन लेकर, तो उसके चाल से, उस जब चलता था उसकी आवाज से वो पहचान जाता था कि वो अब तो भोजन आने वाला है।
तब इन्होंने इसके ऊपर इन्हों जीव वैज्ञानिक थे, लाल ग्रंथि को काट कर इसके बाद इन्होंने कुत्ते पर रिसर्च किया और उसको शिक्षा के रूप में लेकर चले आए। समझ गए आप? शिक्षा शिक्षा में इन्होंने इसको डाल दिया और किसके लिए? संकेत संकेत के माध्यम से बच्चों को पढ़ाने के लिए, ठीक ना? तो अब जब घंटी बजाकर भोजन दे रहे हो ना, भोजन जब दे रहे हो तो उसमें कोई थर्ड पार्टी ना आए, नहीं तो अनुक्रिया नहीं होगी। मतलब कि कुत्ते को भोजन देते समय अनुक्रिया कराते वक्त जो स्वाभाविक उद्दीपक है उसको दिया जा रहा है, तो उसमें थर्ड पार्टी का मतलब कि कोई मांस का टुकड़ा ना देख ले। अब घंटी बजा रहे हैं तो घंटी से क्या मतलब उसका, जब वो मांस का टुकड़ा पा गया तो खाने लगा, घंटी बजाइए आप। तो इसलिए जब स्वाभाविक अस्वाभाविक उद्दीपक और स्वाभाविक उद्दीपक में दोनों समय कोई थर्ड पार्टी ना आए तभी अनुक्रिया होगी, यदि आ गया तो अनुक्रिया नहीं होगी। समझ गए आप? अब प्राणी जो इसमें क्या है, जो प्राणी जो सीखा ना, वो अन, सीखा किससे? अनुबंधन से। अनुबंधन किससे? संकेत से। प्राणी का अनुबंधन हो गया घंटी से, आप समझ गए होंगे। इसके बाद देखिए, जब यह क्रम आप लगातार करते रहेंगे, जब यह क्रम आप लगातार करते रहेंगे तो कुछ टाइम ऐसा आएगा जब कुत्ता जो है लार गिराना बंद कर देगा, घंटी बजाने से लार ही नहीं देगा। तो अब उसको बोलते हैं हम अधिगम का विलोपन। तो उसको क्या बोलते हैं? उसको क्या बोलते हैं? अनुबंधन का विलोपन। जो अनुबंधन था वो विलोप हो गया, विलोप हो गया। अब फिर जब फिर ऐसे ही प्रति, फिर ऐसे शुरू कर देंगे तो फिर वापस जब घंटी बजाने पर वो अनुक्रिया करने लगेगा तो अब वह हो जाएगा पुनर्लाभ, उसको बोलेंगे पुनर्लाभ। मतलब वही प्रक्रिया फिर अपनानी पड़ेगी। जब, जब इसका विलोप हो जाएगा, अनुबंधन का विलोप हो जाएगा, तो फिर वही प्रक्रिया आप अपनाएंगे तो वो हो जाएगा पुनर्लाभ। फिर जब वापस वो क्रिया करने लगेगा तो हो जाएगा पुनर्लाभ। समझ गए आप इतना? देखिए इसका क्या है, <clears throat> व्यवहारिक जीवन में, व्यवहारिक जीवन में हम बता रहे हैं। जैसे हम लोग स्कूल में जब पढ़ते थे तो हम लोग के टीचर आते थे, प्रिंसिपल सर आते थे, या तो कोई टीचर आते थे तो सम्मान में हम लोग खड़े हो जाते थे। यही ना काम है, प्रिंसिपल सर आ गए, प्रिंसिपल सर, प्रिंसिपल सर जब आ जाते थे तो हम लोग उनके सम्मान में क्या हो जाते थे? खड़े हो जाते थे। खड़ा हो जाना, खड़ा हो जाना क्या था? ये हम लोग का स्वाभाविक अनुक्रिया था, स्वाभाविक अनुक्रिया। देखिए व्यवहारिक जीवन की मैं बात बता रहा हूं, व्यवहारिक जीवन की। <coughs> जब प्रिंसिपल सर आते थे तो हम लोग खड़े हो जाते थे, लेकिन जब चपरासी आता था तो हम लोग को पते नहीं चलता था कब आया। सामने जो आगे लड़के बैठे हैं, दो, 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 दो चार लड़कों से बात किया फिर चला जाता था। ऐसे मतलब उसको कोई खड़ा होता था, कोई नहीं खड़ा होता था। जब चपरासी आता था ना, चपरासी, चपरासी प्यून, चपरासी आता था तो हम लोग स्वाभाविक अनुक्रिया नहीं करते थे, स्वाभाविक अनुक्रिया नहीं करते थे। समझ रहे हैं आप? स्वाभाविक अनुक्रिया नहीं करते थे। लेकिन फिर क्या हुआ कि पहल चपरासी प्यून, ठीक ना, और प्रिंसिपल, प्रिंसिपल सर दोनों लोग जब साथ में आने लगे तो हम क्या करने लगे? स्वाभाविक अनुक्रिया करने लगे, मतलब खड़ा होकर, खड़ा होकर सम्मान, स्वाभाविक अनुक्रिया करने लगे। तो हम स्वाभाविक अनुक्रिया किन के लिए करते थे? चपरासी के लिए नहीं, चपरासी के लिए नहीं, हम स्वाभाविक अनुक्रिया करते थे प्रिंसिपल सर के लिए, प्रिंसिपल सर के लिए ना। लेकिन अब जब यही क्रम लगातार जब जारी रहा, लगातार लगातार एकदम यही क्रम लगातार जारी रहा, तो अब दिमाग में ऑटोमेटिक जब चपरासी आएगा तो फिर क्या करेंगे? चपरासी आ गया तो क्या करेंगे? ऑटोमेटिक खड़े हो जाएंगे, खड़े हो जाना। यह क्या हो गया? अनुबंधन हो गया, अनुबंधन, अनुबंधन, अनुबंधित क्रिया, अनुबंधित अनुक्रिया, अनुबंधित अनुक्रिया, अनुबंधित क्रिया, समझ लीजिए। ऐसा क्यों कि ये हम लोग को मालूम आ गया कि ज्यों चपरासी घुसता है उसके जस्ट सेकेंड बाद प्रिंसिपल सर आज मतलब रूम में घुस रहे हैं, तो हम लोग तुरंत खड़े हो जाते थे। और इसीलिए खड़े होते थे कि अब जो है सर आने वाले हैं। तो हम लोग का क्या हो गया, चपरासी के साथ अनुबंधन हो गया। वही यहां पर जो स्वाभाविक अनुक्रिया था, स्वाभाविक अनुक्रिया से हम लोग का अनुबंधन हो गया, ये व्यवहारिक जीवन में हो गया। अब इसको हम देखते हैं शैक्षिक रूप में, मतलब शिक्षा के रूप में कैसे बच्चों को कैसे ये सब जानते हैं। सबसे बड़ी बात है ये आदत चेंज करने के लिए है। ये बच्चों के अंदर आदत, जैसे भय हो गया तो भय को कैसे दूर करेंगे, इसी माध्यम से करेंगे। भय को भी दूर अनुबंधन विधि से करेंगे। और बच्चा कुछ किसी सब्जेक्ट में कमजोर है पढ़ने में तो उसको भी इसी अनुबंधन के द्वारा उसको उस पढ़ाया जा सकता है। वह शिक्षा की दृष्टि से मैं लाभ बता रहा हूं, समझिए ना। भय किससे खत्म होगा? इसी अनुबंधन विधि से। बच्चों में जो भय है ना, अनुबंधन से खत्म हो जाएगा। अब कैसे भय तो छोड़िए, पहले देखिए बच्चों के लिए कैसे ये जरूरी है। मान लीजिए कोई लड़की है, यहां पर कोई लड़की है, और लड़की को सबसे ज्यादा पसंद क्या है? पसंद देखिए, उस दो सब्जेक्ट उसके पास है, एक सब्जेक्ट है गणित, एक सब्जेक्ट है उसके पास हिंदी उपन्यास, हिंदी का उपन्यास। और उस सबसे ज्यादा उसका गणित में उसका थोड़ा भी मन नहीं लगता है, इतू सा भी मन नहीं लगता है, लेकिन हिंदी उपन्यास में उसका बहुत मन लगता है, हिंदी उपन्यास में। और इसमें यही यही बताए हैं कि जब अनुबंधित अनुक्रिया करवाना हो तो एक पक्ष जो है स्वाभाविक अनुक्रिया है वो मजबूत होना चाहिए और जो अस्वाभाविक अनुक्रिया है वो कमजोर होना चाहिए। तो हिंदी उपन्यास क्या हो गया इस बच्ची के लिए? स्वाभाविक अनुक्रिया हो गया, यह स्वाभाविक अनुक्रिया, यह स्वाभाविक अनुक्रिया हो गया। यह गणित क्या हो गया? गणित जो हो गया अस्वाभाविक अनुक्रिया, अस्वाभाविक स्वाभाविक अनुक्रिया। लड़की है, यहां जो मान लीजिए जो क्लास है, क्लास है शोरगुल वाला, कैसा है? शोरगुल वाला क्लास है। तो अब इस लड़की का गणित के साथ अनुबंधन कैसे करवाएंगे, समझ गए? इस लड़की का हिंदी तो स्ट्रांग पॉइंट है, लेकिन तो अब इसको गणित तो भी पढ़ना है, तो इसका अनुबंधन कैसे करवाया जाएगा? <coughs> शोरगुल का क्लास है, सबसे पहले क्या कहा जाएगा लड़की को, क्या बोलेंगे आप? यही बोलेंगे कि बेटा आप जो ना, आप पहले सो जब शोरगुल चल रहा है तो उसमें हिंदी पढ़ लो, हिंदी उपन्यास पढ़ो। तो लड़की जो है ना, हिंदी उपन्यास जब शोरगुल में पढ़ेगी, भाई उसका स्वाभाविक अनुक्रिया है, उसका मन लगता है हिंदी उपन्यास पढ़ने में, तो स्वाभाविक अनुक्रिया करेगी और पढ़ाई करेगी शोरगुल में। लेकिन पढ़ाई करते करते कुछ दिन ऐसा आएगा कि शोरगुल को नेग्लेक्ट कर देगी और शोरगुल को नेग्लेक्ट करके वो जो उपन्यास पढ़ने लगेगी, हिंदी का उपन्यास जो पढ़ने लगेगी। जब वो लड़की शोरगुल को नेग्लेक्ट कर दी है, शोरगुल को छोड़ दी है, और उसमें भाई शोरगुल से दिमाग तो इधर डाइवर्ट होता है ना, लेकिन अब उसका दिमाग जो है डाइवर्ट नहीं हो रहा है, वो हिंदी उपन्यास को शोरगुल क्लास में पढ़ रही है। तब जब ऐसे करते करते कई दिन बीत जाए तो आप कहोगे ओ शोरगुल को नेग्लेक्ट कर दी एकदम, अब उसका पढ़ने में मन लग गया। तो अब आप कहेंगे कि बेटा तो अब आप क्या करो कि पांच मिनट गणित, पांच मिनट पहले गणित पढ़ो, पांच मिनट गणित, इसके बाद तीस मिनट उपन्यास। तो अब बताइए वो लड़की पढ़ लेगी कि नहीं? पढ़ लेगी ना, उसका हैबिट जो है चेंज हो गया, आदत चेंज हो गया। तो अब इन्होंने शिक्षा में इसको प्रयोग कर दिया है पावलाव जी ने। आप समझ गए, समझ गए बात को ना? तो इन्होंने शिक्षक के, शिक्षा के दृष्टि से इन्होंने आदत जो है ना बच्चों का, वो आदत के बारे में कि आदत कैसे चेंज होगा उसके बारे में इन्होंने बता दिए हैं, अच्छे से बताए हैं। और जैसे बालक का आदत निर्माण और बच्चे के अंदर आदत निर्माण के लिए कि बच्चों का आदत जो है चेंज हो जाएगा, और बच्चों के अंदर जो भय जो है, जैसे भय था ना, भय, भय को भी ऐसे ही दूर करेंगे। जैसे बच्ची सांप से डरती है, सांप खिलौनों से डरती है, तो उसको भी ऐसे ही अनुबंधित अनुक्रियाएं करवाएंगे कि वो भी छूट जाएगा। तो अब यह था पावलाव का शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। तो आज हो गया ये खत्म, ठीक ना। तो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे बी एफ स्किनर साहब के बारे में। मैं बताया था ना कि जो अधिगम का क्लास है मैं छः सात क्लास लूंगा पढ़ाने के लिए, लेकिन आपको एकदम कंप्लीटली एकदम पढ़ाऊंगा, अच्छे से पढ़ाऊंगा कि आपका सात नंबर, छः या सात नंबर कहीं ना जाए। तो आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, लाइक कीजिए और शेयर करिए। ये कम कर रहे हैं आप लोग, समझ लीजिए। आप कम करेंगे तो मैं कैसे पढ़ाऊंगा रो-, रोज रोज। तो आप लोग इसको बढ़ाइए। और यूपी टेट तो मैं करवाऊंगा पास, आपको हर सब्जेक्ट पढ़ा दूंगा आपको, ठीक ना। पहले आप लोग अच्छे से इसको पढ़िए और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। आप लोग मेरे वीडियो को पूरा देखिए आप लोग, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो तक, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।